Namaskar Dosto, चैनल पे आपका स्वागत है एक और लेटेस्ट अपडेट के साथ। दोस्तों आशा करता हूँ सेफ होंगे, सुरक्षित होंगे। दोस्तों इस अपडेट में मैं बताने वाला हूँ री रजिस्ट्रेशन कैसे करना है Step by step. तो दोस्तों जो चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट उनको हमेशा मिलती रहती है। और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी पता चल सके कैसे करना है री रजिस्ट्रेशन और क्या क्या चीज़ें करनी होती हैं। तो दोस्तों इस बार री रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया है, थोड़ा लेट शुरू हुआ कोविड नाइन्टीन की वजह से, और इसमें थोड़ा सा बदलाव भी किया गया है, मैं उसी के बारे में आपको बता रहा हूँ। तो दोस्तों ये है री रजिस्ट्रेशन का पेज, इस पर जाना कैसे है, ठीक है। आप IGNOU का होम पेज खोलेंगे तो यहाँ पर रजिस्टर ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे, फिर री रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। री रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद इस पेज पे जाएंगे। री रजिस्ट्रेशन किसको करना है, कैसे करना है, क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है, इसके लिए मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप पूरा देख सकते हैं। और अभी मैं इसमें आपको Step by step बताने वाला हूं। तो दोस्तों अभी इसको शुरू करने से पहले आपके पास आपका एनरोलमेंट नंबर, प्रोग्राम कोड और आपका मोबाइल और debit card, credit card, net banking का जो भी आपके पास सुविधा वो आपके पास होना चाहिए। उसके बाद फिर आप ये प्रोसीड करिए, ठीक है दोस्तों। ये पहला स्टेप जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आप रजिस्ट्रेशन करना है तो यहाँ पे नीचे जाएंगे, बाकी ये पढ़ लीजिएगा आप, ठीक है। इन सब स्टूडेंट का पच्चीस अप्रैल के बाद है, ठीक है। उस पर I have read instruction, इस पर पढ़ क्लिक करने के बाद आप प्रोसीड करिएगा, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करिए, फिर आगे प्रोसीड करिए। प्रोसीड करने के बाद ये पेज आएगा। ये पेज दोस्तों भी इस पेज पे अभी आप लॉगिन नहीं कर पाए, साइन इन करने के लिए बोल रहा है, अपने एनरोलमेंट नंबर और यहाँ डालना होता है पासवर्ड, लेकिन अभी आप रजिस्टर नहीं है। इसके लिए आप न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करोगे। न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद जैसे जाओगे तो ये पेज खुल जाएगा। फटाफट कुछ बिना लेट किए आपको अपना इसमें अपना प्रोग्राम कोड सेलेक्ट करना है। बी ए जी है, B A B T M है, जो भी है आपका, <clears throat> सबका सेम प्रोसेस है, मास्टर हो बैचलर हो जो भी है, उसमें आप प्रोग्राम अपना सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। और आईडी कार्ड पे जो नाम है आपका, ठीक है, आईडी कार्ड पे जो भी नाम है आपका वो सीधा लिख दोगे आप, ठीक है। उसके बाद लिखना है आपको अपना एनरोलमेंट नंबर। एनरोलमेंट नंबर अपना आप फटाफट टाइप कर दे कर दीजिए। इसमें टाइप करने के बाद आगे इसको करिए प्रोसीड। प्रोसीड करने से पहले आपसे कैप्चा कोड पूछेगा। अगर कैप्चा कोड आपको समझ में नहीं आ रहा है तो इस पर क्लिक करेंगे तो ये बदल जाएगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इस पर क्लिक करते ही ये बदल जाएगा। जब आपको समझ में आने लगे कि हाँ ये मुझे समझ में आ रहा है प्रॉपर, तो फिर आप उसको अंदर इंटर करिएगा।
उसके बाद करिएगा आप सबमिट। सबमिट करेंगे तो ये आपको नेक्स्ट पेज पे ले जाएगा। नेक्स्ट पेज पे ले जाते ही आपसे आपका ईमेल आईडी पूछेगा, तो आप अपना ईमेल आईडी जरूर दीजिए। Please enter your email address and mobile number, these will be used for official communication and password reset facility. तो इसको ध्यान से डालिएगा। पहले आपका मोबाइल नंबर पूछेगा, मोबाइल नंबर ध्यान से डाल दीजिएगा अपना, ठीक है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आप सबमिट करिएगा। सबमिट करते ही नेक्स्ट पेज पे आपको ले जाएगा, उसमें एक ओ टी पी आपके मोबाइल पे आएगी, ठीक है। जैसा कि यहाँ पे दिखाएगा आपका जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी होगी यहाँ इस पे दिखा देगा इन्फॉर्मेशन में, और मेल मेल पे भी आपके एक पासवर्ड आएगा। तो आपका जो ओ टी पी आया है उसको आप डालोगे इसमें। ओ टी पी आ चुका है, इसमें डाल देते हैं। ओ टी पी डालने के बाद जस्ट यहाँ सबमिट कर दीजिएगा। सबमिट करते ही बस आपसे पासवर्ड रीसेट करने के लिए बोलेगा, पासवर्ड बनाने, क्रिएट your password, ठीक है। पासवर्ड आप अपना क्रिएट कर लीजिएगा अपनी इच्छा अनुसार, ठीक है। हालांकि इसमें मेंशन नहीं है पासवर्ड कैसे चूज करना है, अल्फ़ा न्यूमेरिक या कुछ भी, जो आपकी इच्छा करे पहले चूज कर लीजिएगा। अगर नहीं होता है तो अल्फ़ा न्यूमेरिक कर लीजिएगा। वैसे मैंने अल्फ़ा न्यूमेरिक पासवर्ड चूज किया है, अल्फ़ा न्यूमेरिक का मैं यहाँ पे एग्जांपल दे दूंगा। उसके बाद आप सबमिट कर दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। सबमिट हो गया है, पासवर्ड ले लिया है इसने, ठीक है। You can log in now, जैसे कि यहाँ पे great you can log in now, तो आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के लिए आपको अपना इनरोलमेंट नंबर डालना पड़ेगा और आपने जो पासवर्ड क्रिएट किया है वो डालना पड़ेगा आपको। तो पहले इसमें मैं इनरोलमेंट नंबर डाल देता हूँ और पासवर्ड जो हमने अल्फा बनाया था, अल्फ़ा न्यूमेरिक मैंने पासवर्ड बनाया था, उसने एक्सेप्ट कर लिया है। अल्फ़ा न्यूमेरिक का मैं एग्जांपल दे दूंगा। उसके बाद ये कोड डालना है। कोड जैसा कि मैंने पहले बताया, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये बदल जाएगा। जब तक आपको समझ में आने लगे तो आप उसको डाल दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप लॉगिन कर लीजिए। ये लॉगिन हो रहा है, मैं लाइव आपको वीडियो बना के बता रहा हूँ।
थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है। ये देखिए ये अभी आ चुका है, ठीक है। अब इसमें आपका इन्होंने इनका मास्टर का प्रोग्राम है, ठीक है, मास्टर ऑफ पॉलिटिकल साइंस है, ठीक है। यहाँ से क्लिक करके आप डायरेक्ट जा सकते हैं, या तो यहाँ पे रजिस्टर्ड री रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करिएगा, ठीक है। यहाँ क्लिक करने के बाद ये देखिए आगे आपका यहाँ पे जनरल इंस्ट्रक्शन है, एफ ए क्यूज़ है, ठीक है। ये री रजिस्ट्रेशन का कॉलम है, यहाँ पे क्लिक करके आप प्रोसीड करिएगा, ठीक है। प्रोसीड करने के बाद ये आपका पेज खुल जाएगा, ठीक है। ये पेज खुलने के बाद यहाँ पर click here to select your courses, ठीक है। ये कोर्सेज जो है इनको सेलेक्ट करने, फर्स्ट ईयर किस में दिखा रहा है, फर्स्ट ईयर के नीचे दिखाने लगता है आपका, फर्स्ट ईयर का कोर्स दिखाएगा। और आगे के लिए आपका यहाँ पे क्लिक करोगे तो आगे क्या चूज करना है, ये सेकेंड ईयर। देखिए re registration for July twenty twenty July, you can apply for re registration in second year year second of M P S master of political science, ठीक है। ये फर्स्ट ईयर के सब्जेक्ट दिखा रहा है आपके, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे क्लिक करिएगा, क्लिक करने के बाद आगे जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सेकेंड ईयर का चूज करने का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे दिया है type choose thirty two credits only, ठीक है। और जो मास्टर बैचलर के स्टूडेंट हैं उनमें जैसे कि जो जो जिस इलेक्टिव जिस सब्जेक्ट से वो पढ़ाई कर रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए पॉलिटिकल और लिया है या सोशोलॉजी लिया है उन्होंने, अगर वो दोनों ले ले, ले के पढ़ रहे हैं तो ऑलरेडी सेलेक्टेड रहेगा, उसमें उसमें ऑप्शनल जो सब्जेक्ट खुलेंगे उसी को चूज करना है उनको, बाकी वो ऑलरेडी सेलेक्टेड रहेगा। और उसके साथ साथ और भी कोई सब्जेक्ट अलग पढ़ना चाहते हैं तो वो भी चूज़ करने का ऑप्शन आएगा, उसको चूज़ करके पढ़ना है। बाकी जो उनका कोर सब्जेक्ट है वो ऑलरेडी सेलेक्टेड रहेगा, उसमें वो परेशान नहीं होंगे। बाकी जो ऑप्शनल रहेगा उसमें वो लेके पढ़ सकते हैं, ठीक है। <clears throat> तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे स्टडी मटेरियल के लिए दिखाया हुआ है। अगर यहाँ ऑप्ट करेंगे आप, अगर यहाँ पे अपना फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट के लिए, ठीक है, फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट के लिए ऑप्ट करोगे तो यहाँ पे ऑप्ट करते ही आपको यहाँ पे मैसेज देगा कि आपको वो यूनिवर्सिटी की तरफ से सेल्फ वो नहीं भेजा जाएगा, आपको यहाँ पे ऑप्ट वो पढ़ना पड़ेगा, आपको जो ई ई मटेरियल है ई ज्ञान कोश की website पे, वहाँ से वो पढ़ना पड़ेगा आपको। यहाँ से आप अपना बत्तीस क्रेडिट चूज कर लीजिए। आप भी ऐसे B A B S C जो भी प्रोग्राम के हैं, ठीक है। करने के बाद आप सबमिट करेंगे। जैसे कि आपने फिफ्टी परसेंट मटेरियल के लिए ऑप्ट किया था तो यहाँ पे ये नाइन हंड्रेड का यहाँ पे लेस हो गया है, ठीक है, नाइन हंड्रेड लेस हो गया है। तो इसमें क्या है कि अब आपको फिफ्टी वन हंड्रेड पे करने हैं। अगर आप नहीं ऑप्ट करते तो यहाँ पे आपको सिक्स थाउजेंड टोटल पे करने, क्योंकि फ़ी रिवाइज हो चुकी है। पहले फिफ्टी फोर हंड्रेड फीस था, अब हो गया है सिक्स थाउजेंड।
अगर कोर्स में कोई प्रॉब्लम हो गया, जैसे कि आपने गलत चूज कर लिया है, तो यहाँ पे अपडेशन का ऑप्शन आ रहा है, अपडेट कोर्स सिलेक्शन, इस पर क्लिक करेंगे तो फिर से बैक में चला जाएगा, ठीक है। यहाँ पे बैक चले जाइएगा, ठीक है। बैक चले जाने के बाद यहाँ पे आप ये अपना जो भी बदलना चाहें, ठीक है, बदल सकते हैं आप यहाँ पे। उसके बाद बदलने के बाद यहाँ पे आप फिर से सेलेक्ट करके, ठीक है, फिर आगे आप प्रोसीड कर लीजिएगा। करने के बाद आगे आप प्रोसीड करिए। प्रोसीड करने के बाद यहाँ पे फी पे जाइए, ठीक है। पे फी पे जाएंगे तो ये पेज do not refresh करने के लिए होगा, रिफ्रेश मत करिएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे आएगा पेमेंट का ऑप्शन। पेमेंट का ऑप्शन के लिए debit card, credit card, net banking जो भी है, यहाँ पर आप credit card number, expiry date, किसी भी नंबर डालिए, नेम डाल के यहाँ पे प्रोसीड करिएगा। ओ टी पी आएगा, सबमिट कर दीजिएगा जस्ट। यहाँ पे दूसरा मोड भी चेंज करते हैं, यू पी I है, U P I, PhonePe, Bhim, Paytm, Google पे जो भी है आपका, एनी I D जो भी है, यू पी I के डाल के यहाँ पे वेरीफाई लिंक भेजेंगे आप, वहाँ पे लिंक आएगा, उस पर आप डायरेक्ट पे कर दीजिएगा। गूगल जो भी आप फ़ोन पे वगैरह यूज करते हैं, जैसे ही आप यहाँ डाल के यू पी I अपना यहाँ पे वेरीफाई कराइए, वेरीफाई कराने के बाद प्रोसीड कर देंगे ना, तो वहाँ पे आपके एक लिंक आ जाएगा आपके फ़ोन पे पे, वहाँ से डायरेक्ट आप पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ से भी ये भी बहुत ही आसान है। नेट बैंकिंग है तो नेट बैंकिंग आप कोई भी जो भी नेट बैंकिंग है सेलेक्ट, यहाँ पे कोई भी जो भी है आपके पास नेट बैंकिंग सारे अवेलेबल है, तो यहाँ पे आप जाके कर सकते हैं। बस यही था दोस्तों, आगे कोई अब और अपडेट आएगी तो ज़रूर मिलेगी, ठीक है। और कोई इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछिए, और इसको लाइक करिए अगर आपको वीडियो पसंद है, और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि उनको भी पता चल सके। बस यही था।